Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग Antonyms का Part-11 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने अभी तक वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे, और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट पर जाके बहुत ही ईजिली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हमारा हेरेडिटरी। हेरेडिटरी का मतलब है पुश्तैनी, अ, कोई ऐसी चीज़ जो कि पेरेंट से उसके चाइल्ड में पास ऑन होती है, passed on from parents to child. मतलब ऐसी कोई चीज़, ऐसा कोई कैरेक्टर जो कि माता पिता से उसके बच्चे में जाता है, उसी को बोलते हैं हेरेडिटरी। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is carried. Carried का मतलब है, अ, ट्रांसपोर्टेड, एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट करना, कैरी करना, या फिर जब कहीं जा रहे हैं तो अपने साथ भी किसी चीज़ को लेके जाना, उसे बोलते हैं कैरी करना। ऑप्शन बी है एक्वायर्ड। एक्वायर्ड का मतलब है टू ऑब्टेन समथिंग या टू डेवलप समथिंग, मतलब किसी चीज़ को अर्जित करना, किसी चीज़ को विकसित करना। Option C is possessed. Possessed मतलब टू ओन समथिंग, मतलब किसी चीज़ पे अधिकार होना या उस चीज़ पे अपना स्वामित्व होना। And option D is regained. Regained का मतलब है पुनः प्राप्त करना, to get something back that you had lost. सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए। अब यहाँ पे ये जो हमारा वर्ड है हेरिडिटरी, इसका सही एंटोनिम होगा ऑप्शन बी एक्वायर्ड, क्योंकि देखिए हेरिडिटरी का मतलब है कि माता-पिता से बच्चों को मिल रही है वो चीज़, लेकिन एक्वायर्ड का मतलब है कि ये जो व्यक्ति है ये अपने दम पे किसी चीज़ को प्राप्त कर रहा है, अपने दम पे किसी चीज़ को ऑब्टेन कर रहा है। ये अपने माता-पिता के दम पे नहीं बैठा है कि माता-पिता से मुझे ये चीज़ मिल जाएगी, नहीं, बिल्कुल नहीं, ये अपने दम पे सारी चीज़ें बना रहा है, इसलिए दोनों एक दूसरे के अपोजिट हो जाएंगे। होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा इंजेस्ट। इंजेस्ट का मतलब है टू टेक फूड और ड्रग्स इनटू your body और जनरली बाय स्वेलोइंग, मतलब कि खाना या फिर ड्रग अपनी शरीर के अंदर लेना और जनरली इसको निगल के लेना, मतलब अपने मुंह से लेना इसको अपने शरीर के अंदर। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is disrupt. Disrupt मतलब किसी कार्य में विघ्न पैदा करना, कोई काम बहुत अच्छे से चल रहा है और बीच में जाके उसमें विघ्न डाल देना, इसे बोलते हैं डिसरप्ट।
Option B is disgorge. Disgorge का मतलब है पोर समथिंग आउट या फिर किसी चीज़ को बाहर इजेक्ट कर देना, मतलब अपने मुंह से किसी चीज़ को बाहर निकाल देना, अपने शरीर के अंदर से किसी चीज़ को अपने मुंह के थ्रू बाहर निकाल देना। और एकदम इजी लैंग्वेज में आपको बताऊं तो वॉमिट कर देना। Option C is dismiss. Dismiss का मतलब है ऑर्डर और अलाउ टू लीव, मतलब नौकरी से निकाल देना, नौकरी से बर्खास्त कर देना। And option D is display, which means किसी चीज़ को प्रदर्शित करना। तो सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए और यहाँ जो हमारा ये वर्ड है इंजेस्ट, इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन बी डिसगॉर्ज, क्योंकि इंजेस्ट का मतलब है अपने मुंह के थ्रू कोई चीज़ अपनी बॉडी के अंदर लेना और डिसगॉर्ज का मतलब है अपनी बॉडी से कोई चीज़ अपने मुंह के थ्रू बाहर निकालना। होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा लेसरेशन। लेसरेशन का मतलब है कोई बहुत गहरा घाव। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is convalescence. Convalescence option A है और ऑप्शन बी भी देख लीजिए रिक्यूपरेशन। तो ये जो दोनों ऑप्शंस है, option A and option B, इन दोनों का ही मीनिंग हो जाएगा रिकवरी फ्रॉम इलनेस, मतलब बीमारी से रिकवरी होना, इलनेस से रिकवरी होना। Option C is healing. Healing मतलब घाव का भरना। And option D is palpitation. Palpitation मतलब डर के मारे हार्ट बीट या फिर धड़कन जब बहुत तेज धड़कने लगती है ना, उसी को बोलते हैं पाल्पिटेशन। सभी वर्ड्स के मीनिंग हमने जान लिए और ये जो वर्ड है लेसरेशन, इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा ऑप्शन सी हीलिंग, क्योंकि लेसरेशन का मतलब है घाव का होना और हीलिंग का मतलब है घाव का भरना। आगे बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा स्ट्राइफ। स्ट्राइफ का मतलब होता है कॉन्फ्लिक्ट, मतलब झगड़ा या फिर विवाद। Option A is war. War का मतलब होता है युद्ध, लड़ाई। Option B is peace. Peace का मतलब है अमन या शांति। Option C is anger. Anger का मतलब है रोष, क्रोध, गुस्सा। ऑप्शन डी इज वो। वो का मतलब हो जाएगा ट्रबल या फिर सॉरो, मुसीबत, संकट, परेशानी, ये हो जाते हैं वो। सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए हमने। और ये जो वर्ड है स्ट्राइफ, जिसका मतलब होता है कॉन्फ्लिक्ट, मतलब विवाद या झगड़ा, इसका सही एंटोनिम होगा ऑप्शन बी पीस, क्योंकि झगड़े का उल्टा तो शांति, अमन ही होता है ना। होप आपको ये चीज क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा कंसेंसस। कंसेंसस का मतलब है अ जनरल एग्रीमेंट, लोगों के बीच में आम सहमति, इसी को बोलते हैं कंसेंसस। ऑप्शंस देखते हैं। Option A is accept. Accept मतलब दी गई वस्तु को स्वीकार करना या फिर ग्रहण करना। Option B is opinion. Opinion मतलब किसी विषय के ऊपर या किसी सब्जेक्ट के ऊपर अपना मत या अपनी राय होना।
Option C is disagreement. Disagreement मतलब मतभेद होना या फिर असहमति होना। Option D is permission. Permission मतलब किसी काम को करने के लिए अनुमति मिलना, इसी को बोलते हैं परमिशन। सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए और ये जो हमारा वर्ड है consensus, which means a general agreement, इसका अपोजिट होगा ऑप्शन सी डिसएग्रीमेंट। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.